Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ acid reflux और GERD के बारे में, और इसके अलावा मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगी कि acid reflux और GERD होने के क्या का, क्या क्या कारण हो सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कौन-कौन से सिम्टम्स जो हैं वो GERD के केस में देखने को मिलते हैं और ये प्रॉब्लम्स acid reflux और GERD होने के बाद आप इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं और अपनी डे टू डे एक्टिविटी जो है वो कैसे कर सकते हैं, और इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि acid reflux क्या होता है। acid reflux के केस में क्या होता है कि जब कोई व्यक्ति खाना खाता है तो वो खाना उसके पेट में जाकर वापस उसके गले में आता है। ऐसा हमारे साथ भी कई बार होता है जब हम कुछ भारी खाना खाते हैं या कुछ तला हुआ या फिर ज़्यादा ओवर ईटिंग करते हैं तो उस केस में होता है। लेकिन ये कभी-कभार होना नॉर्मल है, लेकिन अगर ये कंडीशन जो है वो रोज़ होती है और लंबे समय तक रहती है तो उस कंडीशन को हम GERD यानी कि गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ कहते हैं। अगर वो एसिड आपके गले में लंबे समय तक रहेगा तो वो आपके जो गला है उसकी जो अंदर की लाइनिंग है उसको ख़राब करेगा। इसकी वजह से और आपको भी बहुत डिस्कम्फर्ट फील होगा। इसकी वजह से इसका जो ट्रीटमेंट है वो बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि ये क्यों होता है, acid reflux या GERD क्यों होता है, इसके क्या कारण हो सकते हैं। तो अगर हम इसके कारण की बात करें तो सबसे पहले इसका कारण आ जाता है ओबेसिटी। ओबेसिटी यानी कि मोटापा। जिन व्यक्तियों को मोटापे की प्रॉब्लम है उनमें acid reflux सबसे ज़्यादा होता है। इसके अलावा हम बात करें तो अगर किसी व्यक्ति को हर्निया की प्रॉब्लम है तो उस व्यक्ति को acid reflux होने की जो संभावना है वो ज़्यादा रहती है। अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन है तो उसको जो ये प्रॉब्लम है acid reflux की वो हो सकती है। इसके अलावा कई लोगों की आदत है ओवर ईटिंग करने की। अगर कोई व्यक्ति ओवर ईटिंग करेगा, अपनी भूख से ज़्यादा खाना खाएगा तो उसको भी acid reflux जो है वो होगा। इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति स्मोकिंग करता है यानी कि धूम्रपान करता है तो उस व्यक्ति को भी चांसेस हैं कि उसको acid reflux और GERD की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर कोई व्यक्ति लेट नाइट मीन्स के खाना खाने, अ, खाना जो है वो खा रहा है बिल्कुल सोने से पहले, खाना खाने के बाद सीधा लेट जा रहे हैं और सोने के लिए जा रहे हैं, तो उन व्यक्तियों में भी जो एसिड है पेट का वो गले में आना स्वाभाविक है। इसके अलावा हम ग-, अगर हम बात करें तो कुछ लोग जो है वो कुछ फ्राइड फूड या फिर फैट वाला खाना ज़्यादा खाते हैं तो उन, उनको भी पाचन में प्रॉब्लम होती होती है, जिसकी वजह से जो एसिड है वो गले में आता है। इसके अलावा कुछ व्यक्ति जो हैं वो अल्कोहल और कॉफ़ी, कैफ़ीन का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। ये भी एक कारण हो सकता है कि उस व्यक्ति को आ, सबसे पहले acid reflux और उसके बाद GERD हो सकता है। और कुछ इस तरीके की मेडिसिन्स भी होती हैं जिसकी वजह से acid reflux जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इस तो हम अब बात कर लेते हैं GERD को आप कैसे पहचान सकते हैं, इसके कॉमन सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो सिम्टम देखा जाता है वो है burning sensation in the chest, यानी कि ऐसे व्यक्तियों को नॉर्मली जो है वो जो जलन होनी शुरू हो जाती है और वो जलन उनकी छाती तक जाती है, जिसको हम हार्ट बर्न कहते हैं। उनका गला और उनके जो छाती है उसमें जलन महसूस होती है और ये अक्सर जो है वो शुरू होती है खाना खाने के बाद और रात के समय में जब वो, जब व्यक्ति जो है वो आराम करेगा, लेटेगा बिस्तर पर, तब उसको ये प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा सीवियर होगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो उनके गले में एक तीखा और खट्टा जो है वो टेस्ट रहेगा उनके मुंह के अंदर और उनका खाना खाने का मन नहीं करेगा। उनके पेट के ऊपर वाले हिस्से में और चेस्ट वाला, चेस्ट के पास जो है वो दर्द होगा और उनको खाना खाने में भी दिक्कत होगी, खाना उनको निगलने में प्रॉब्लम हो सकती है और उनको ऐसा महसूस होगा कि उनके गले में जो है वो कुछ इकट्ठा हुआ है, कुछ लंप जैसा है। तो ये कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं जो हमें एक GERD के पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि आप acid reflux और GERD से कैसे बच सकते हैं या इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप कुछ कॉमन चीज़ें हैं जो आपको डेली बेसिस पे करनी होंगी। इसके लिए जो है वो आपको सबसे पहले अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो आपको स्मोकिंग जो है वो छोड़नी होगी और अपने वेट को जो है वो एक हेल्दी रेंज के अंदर लेके आना होगा, क्योंकि ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रीज़न्स हैं जो कि acid reflux कॉज करते हैं। इसके अलावा आपको सोने, सोते समय आपको ध्यान रखना है कि आप अपने सर को थोड़ा एलिवेट करके, यानी कि ऊपर एक दो तकिए के ऊपर सोएं, ताकि आपका जो स्टमक है, आपके पेट से एसिड जो है वो आपके गले तक ना आ पाए। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप खाना खाने के एक तुरंत जो है वो बाद मत लेटिए, आप थोड़ा सा वॉक कर सकते हैं और उसके बाद में खाना खाने के एटलीस्ट दो घंटे का आप गैप रखें लेटने से पहले। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं कि आपको खाना धीरे-धीरे खाना है और अच्छे से उसको चबाने की कोशिश कीजिए ताकि खाना जो है वो अच्छे से पच सके।
इसके अलावा आपको ऐसे खाने, खानों का परहेज़ रखना है, जैसे कि फ्राइड फूड आपको नहीं खाना है और फैटी फूड जो है वो ऑयली फूड आपको नहीं खाना है। तो ये जो है वो आप ध्यान रखिए। और इसके अलावा जो है वो आपको कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जितनी भी होती हैं, जैसे कि आप जो ये बीवरेजेस पीते हैं और अल्कोहल, कैफ़ीन, ये सारी चीज़ें जो है वो आपको कंट्रोल में करनी है और आपको ज़्यादा टाइट कपड़े जो हैं वो अवॉइड करने हैं। आप ज़्यादा टाइट कपड़े पहनोगे तो वो भी acid reflux का एक कारण होगा, तो इसलिए आपको टाइट कपड़े पहनना जो है वो अवॉइड करना है। तो ये कुछ मेथड्स जो हैं जो आप यूज़ करके acid reflux और GERD जो है वो उसको प्रिवेंट कर सकते हो, रोक सकते हो। इसके अलावा अब हम बात करेंगे कि कब आपको जो है वो डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि acid reflux अगर आपको कभी-कभी हो रहा है तो उसमें कोई इतनी घबराने की बात नहीं है, लेकिन अगर आपको ये प्रॉब्लम रोज़ बेसिस पे हो रही है, डेली बेसिस पे, तब आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है, क्योंकि क्योंकि अगर ये एसिड आपके गले में ज़्यादा समय तक रहता है तो ये आपको तकलीफ़ देगा। इसके अलावा ये काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेशंस जो हैं वो पैदा कर सकता है, अंदर की म्यूकोज़ल लेयर जो है वो डैमेज हो सकती है। तो इसके लिए जो है वो आपको डॉक्टर के पास इमीडिएटली जाना चाहिए, जिसके लिए काफ़ी सारे इलाज जो हैं वो संभव हैं, तो आपको वो ट्रीटमेंट्स जो हैं वो लेने चाहिए। और इसके अलावा डॉक्टर जो है वो आपको antacids देंगे, जिसमें कि आपको जो खाली पेट लेने के लिए भी बोला जाएगा कुछ दवाइयाँ, और कुछ दवाइयाँ आपको ऐसी भी दी जाएंगी जो कि आप आपका जो एसिड प्रोड्यूस हो रहा है उसको भी आ, उसके इफ़ेक्ट को भी ख़त्म करेंगी। तो आपको, और इसके अलावा अगर आपके जो स्फिंक्टर हैं हमारे पेट और गल ऊपर वाली जो पाइप है उसके बीच में एक ढक्कन जैसा होता है, वो ख़राब होने की वजह से यूजुअली ये प्रॉब्लम होती है, तो उसका भी रिपेयर जो है वो हो, हो जाता है सर्जिकली। तो इसके लिए आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आपका कोई सवाल है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। Thank you for watching.